हेलो एवरीवन, चाउमीन खाना किसे पसंद नहीं है? चाउमीन सबको पसंद है, भले ये चाइना का फेमस डिश हो, पर हमारे इंडियन मार्केट में इंडियन स्ट्रीट फूड के नाम से ये बहुत ज़्यादा मशहूर है। और अगर चाउमीन हम अपने इंडियन देसी स्टाइल में बनाएं तब वो अमेजिंग लगती है। तो आज मैं आपके लिए बिल्कुल इंडियन स्टाइल में चाउमीन लेके आई हूँ, जिसमें हमारे घर के मसालों का ट्विस्ट रहेगा। और इस चाउमीन को आप ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा, आपको ये खाने में बहुत मज़ा आएगा। तो जल्दी से मैं अपनी रेसिपी शुरू करती हूँ। तो मेरे, मैंने पानी रखा था, वो पानी लगभग उबलने लगा है। अब इसमें मैं नूडल्स को डालूँगी। मैंने दो छोटे साइज़ के स्मॉल नूडल्स लिए हैं, आ, उनको मैं गर्म पानी में डाल दिया मैंने। हमें नूडल्स को ज़्यादा नहीं पकाना है, हमें तीन से चार मिनट ही पकाना है। इसमें मैं डालूँगी नमक एक छोटा टीस्पून और एक छोटा टीस्पून मैं तेल डाल दूँगी ताकि ये नूडल्स आपस में चिपके नहीं। और थोड़ा सा मैं इसे चला लूँगी। हमें नूडल्स को अस्सी प्रतिशत ही पकाना होता है, अस्सी से नब्बे प्रतिशत, इससे ज़्यादा नहीं। बाकी के जो दस परसेंट होते हैं ना, वो कढ़ाई में पक जाती है। तो ये लगभग हो चुका है, ये बिल्कुल हो चुका है। अब मैं इसको ड्रेन कर लूँगी। ड्रेन करने के लिए मैंने एक सूप स्ट्रेनर ले लिया है और इसमें मैं अपने नूडल्स को ड्रेन कर लूँगी। ड्रेन करने के बाद आप नूडल्स को एक या दो बार पानी से ज़रूर वॉश कर लें ताकि इसका सारा स्टार्च निकल जाए और इससे नूडल्स खिले खिले भी रहते हैं। इसी के साथ मैंने एक कढ़ाई ले लिया है। मैंने लो, मैं लोहे की कढ़ाई यूज़ कर रही हूँ। चाइनीज़ फूड के लिए लोहे की कढ़ाई बहुत अच्छी होती है क्योंकि ये बहुत जल्दी गर्म हो जाती है और जो चाइनीज़ खाना होता है ना, उसे हमें हाई फ्लेम पे ही बनाना चाहिए। तो मैंने इसमें डाला है टू टेबल स्पून ऑयल। तेल लगभग गर्म हो गया है और मैं इसमें डालूँगी दो मिर्च, स्लिट किए हुए मिर्च मैंने डाल दिए। और इसी के साथ इसमें जाएगा स्लाइस में कटे हुए प्याज और गार्लिक। अगर आप लहसुन प्याज खाते हैं तो इसमें आप लहसुन ज़रूर डालें, चाउमीन में लहसुन बहुत अच्छा लगता है। इन इन दोनों चीज़ों को हम ट्रांसपेरेंट होने तक अच्छे से भून लेंगे और ये जब ट्रांसपेरेंट हल्का दिखने लगे, ज़्यादा नहीं पकाना है, तो हम इसमें डालेंगे कैप्सिकम। कैप्सिकम को भी ज़्यादा नहीं पकाना है, इसमें जितने वेजिटेबल्स क्रंची रहते हैं उतना ही अच्छा लगता है। और इसमें मैं डालूँगी पत्ता गोभी लगभग एक कप। आप इसमें गाजर भी डाल सकते हैं, स्प्रिंग अनियंस भी डाल सकते हैं, बीटरूट भी डाल सकते हैं, आप अपनी पसंद की कोई भी सब्ज़ी डाल सकते हैं। अब इन सारे सब्जियों को हम अच्छे से मिला लेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना है हमें। जब आपको लगे कि हाँ सब्जियाँ हल्का भून चुकी है, तब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच one tablespoon red chilli sauce और लगभग एक tablespoon soya sauce. Soya sauce का यूज़ ज़्यादा नहीं करूँगी क्योंकि ये चाउमीन को कड़वा बना देता है। और इसी के साथ मैं इसमें डालूँगी एक लगभग एक छोटा चम्मच वन टीस्पून विनेगर।
विनेगर डालने के बाद मैं इसमें इसको थोड़ा चला लूँगी। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी थोड़े से चिली फ्लेक्स। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स ना हो तो आप लाल मिर्च का भी यूज कर सकते हैं। तो मैंने इसमें लगभग एक टीस्पून चिली फ्लेक्स डाला है और लगभग एक टीस्पून मैंने इसमें ओरिगेनो डाला है। ओरिगेनो ना हो तो आप स्किप कर सकते हैं। और ये मैं काली मिर्च डाल रही हूँ। काली मिर्च के साथ इसमें मैंने थोड़ा सा धनिया पाउडर भी डाला है, क्योंकि हम देसी स्टाइल बना रहे हैं, इंडियन स्टाइल, तो धनिया पाउडर से इसका फ्लेवर बिल्कुल इंडियन लगेगा। इन सारे मसालों को मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। जब मसा जब हमारे मसाले थोड़े पक जाएं तो इसमें मैं नमक डाल दूँगी। नमक डालने के बाद मैं एक बार इसे फिर चला लूँगी। और अब बारी आती है इसमें नूडल्स डालने की। ये बिल्कुल नूडल्स मेरे खुले खुले हो गए क्योंकि मैंने इसका सारा स्टार्च गिरा लिया था अच्छे से वॉश करके। नूडल्स डालने के बाद मैं दो फॉक की मदद से इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। लगभग ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। बिल्कुल हल्के हाथों से मिक्स करिएगा ताकि ये टूटे नहीं। और जब ये मिक्स हो जाए अच्छे से तो इसमें डालिए थोड़ा सा धनिया का पत्ता। आप आप अगर धनिया पत्ता खाते हो तो इसमें ज़रूर डालिएगा, धनिया पत्ता से इसका फ्लेवर बहुत अमेजिंग लगता है। तो ये हो चुका है और अब मैं इसे एक सर्विंग प्लेट में निकाल लूँगी। तो मैंने एक बढ़िया सा सर्विंग प्लेट ले लिया है, इसमें मैं अपने चाउमीन को डालूँगी। अगर आप चाउमीन पसंद करते हैं तो एक बार चाउमीन ऐसे ज़रूर बनाइएगा। ये चाउमीन इंडियन स्टाइल से बनी हुई है और ये बहुत अच्छी लगती है खाने में। तो खाइए और खिलाइए। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो नीचे लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा। और अभी तक अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं और अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आपके लिए लेके आऊँ। मिलते हैं अगले वीडियोज़ में, तब तक के लिए थैंक यू, टेक केयर।